हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम शावाज है और मैं आपका इलेक्रिक पॉइट में स्वागत करता हूँ तो फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि जब कभी हम अपनी CD या DVD में कोई डिस्क चलाते हैं और कोई डिस्प्ले नहीं करता और हमारी स्क्रीन पर नो डिस्क का एरर आता है तो इस वीडियो में आपको यहीं सिखाऊंगा कि इस एरर को किस तरह के दूर किया जाए अगर आप इस वीडियो को पूरा देखें तो आप यह पी जान पाएंगे कि इसकी असेंबली को किस तरीके से ऑपन किया जाए इसके andकी नार्थ क्वास्च कोंप़नेंट्स जो इसके लैंस सेंबली में लगे होते उन को किस तरी के से चेंग किया या आप सीख पाएंगे जो यह डूट पर आया अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं यह LG कंपनी का है और उसके अंदर प्रॉब्लम यही है कि जब कोई डिस्क चला रहे हैं तो यह थोड़ी सी रोटेट करती है और उसके बाल इसकी स्क्रीन पर नहीं सिखाने वाला हूँ कि अगर आपके डूट पर में भी इसी तरह का एरर आ रहा है तो आप उसको किस तरीके दे ठीक करेंगे तो चलिए फ्रेंड्स हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड्स स्टैप बाइस्टैप देखते चले जाईए कि किस तरीके से हमने इसकी लेंस असेंबली को ओपन कराए यह जो नो डिस्क का एरर होता है यह या तो इन दोनों मोटर जो यह रोटेटी मोटर स्लाइड मोटर लगी है या तो इनके खराब होने से होगा या फिर लैंस के खराब होने से होगा तो सबसे पहले हम इन दोनों मोटर को चेक करेंगे चलिए अब हम इन दोनों मोटर को चेक करेंगे इसके लिए हम इन दोनों मोटर के अंदर एक एक वोल्ट की सप्लाई देंगे आज़े इस्वाली मोटर का तार है और ये वाला तार इस वाली मोटर का है अब इसके अंदर एक वोल्ट की सप्लाई देंगे और देखिए फ्रेंड्स जैसे हमने इसके अंदर एक वोट दिया हमारी यह मोटर घूमने लग गई और जब हम इसको उंगली से टच कर रहे हैं तो यह काफी स्पीड पर घूम रही हैं काफी पावर है इसके अंदर चलिए फ्रेंड्स अब हम दूसरी मोटर को चैक करते हैं और हमने इसके अंदर एक वोल्टेजिश सप्लाइब दी और देखिए यह बिल्कुल भी चल नहीं रही है यह देखिए एक वोल्टेज पर बिल्कुल हलकी गूम रही है लेगिन इतनी नहीं गूम रिए कि गूम मोटर में तो अब हम दोस्तों की वोल्टेज को थोड़ा इंक्रीस कर देते हैं डेड़ वोल्टेज देखिए मैंने कर दी वन पॉइंट फाइव वोल्टे अम में दे रहा हूं तो एक घूम तो रही है लेकिन जब मैं इसा अंगली से टच कर रहा हूं तो इसके अंदर लोड और फ्रेंड्स जैसे ही हमने इसकी मोटर को चेंज किया जो खराब थी तो हमाई डिस्क देखिए बिल्कुल सही तरीके से प्ले होने लगई और नो डिस्क का फाल्ट इसके अंदर से बिल्कुल ठीक हो गया तो फ्रेंड्स अगर आप कोई वीडियो हमारी अच्छे लगी प्लीज वीडियो को शेयर करें लाइक करें और दोस्तों को आप हमारी चैनल से जोड़ रहा है चाहते हैं तो ही कम्माल की वीडियो अपने इमेल पर मैसेज पर रेसीब करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल बना भूले धन्यवाद अस्सलाम अलेकुम